जय हिंद दोस्तों, आज के इस क्लास में हम कवर करेंगे BA 5th semester का economics, ठीक है, अर्थशास्त्र पेपर का नाम है दोस्तों Economic Growth and Development, ठीक है। यह क्लास तीसरा है, इसके पहले भी जितने क्लास हुए हैं आपको वीडियो का लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। इस क्लास को देखने के बाद इसे आराम से देख लीजिएगा आप, ठीक है, या तो मैं प्लेलिस्ट का लिंक दे दूंगा, उसमें सारे वीडियोस मिल जाएंगे आपको। इसमें 25 मोस्ट इंपॉर्टेंट MCQ question answer हैं, नोट्स के साथ हैं दोस्तों, ठीक है। ध्यान से पढ़िएगा नोट्स को, तो ज़्यादा ध्यान से पढ़िएगा क्योंकि ये ज़्यादा इंपॉर्टेंट होते हैं आपके लिए। प्रश्न नंबर 1 इसमें पूछा है दोस्तों, धारणीय टिकाऊ विकास से अर्थ है। तो दोस्तों टिकाऊ विकास से क्या अर्थ है? बिना पर्यावरण को हानि पहुंचाए जीवन की गुणवत्ता जारी रखना धारणीय टिकाऊ विकास का अर्थ होता है। अगला प्रश्न है दोस्तों, इसमें दूसरा मोस्ट इम्पोर्टेंट प्रश्न है, 100% ये प्रश्न आएगा जरूर, ठीक है, इसे लिख लीजिएगा या तो आप स्क्रीनशॉट लेकर रख लीजिए इसे। ब्रेटलैंड प्रतिवेदन किस विषय पर है? जनसंख्या नियंत्रण पर, उद्योगों पर, धारणीय टिकाऊ विकास पर या खनन पर। तो दोस्तों जो ब्रेटलैंड प्रतिवेदन विषय है यह धारणीय टिकाऊ विकास पर है। ऑप्शन नंबर सी इसमें सही है। नोट्स को ध्यान से पढ़िएगा दोस्तों, मोस्ट इंपॉर्टेंट है, इसमें से कई क्वेश्चंस आपके पूछे जा सकते हैं एग्जाम में, ठीक है, ध्यान से पढ़िएगा, चाहे तो आप इसे स्क्रीनशॉट शॉट लेकर रख सकते हैं, ठीक है। देखिए ब्रटलैंड रिपोर्ट, जिसे अवर कॉमन फ्यूचर के नाम से भी जाना जाता है, यह सतत विकास के बारे में, ठीक है, आपके एग्जाम में पूछ सकता है जो ब्रटलैंड रिपोर्ट है उसे अन्य किस नाम से जाना जाता है, तो अवर कॉमन फ्यूचर के नाम से भी जाना जाता है, ठीक है। यह किसके बारे में है, तो सतत विकास के बारे में है। यह रिपोर्ट संयुक्त राष्ट्र के ब्रटलैंड आयोग द्वारा 1987 में प्रकाशित की गई थी, ठीक है। जो दोस्तों ब्रटलैंड आयोग थी वह कब प्रकाशित की गई थी, तो 1987 में, इस पॉइंट को याद रखिएगा, ठीक है। ब्रटलैंड आयोग का उद्देश्य देशों को सतत विकास के लक्ष्य की ओर ले जाना था, इस पॉइंट को याद रखिएगा, बहुत ही इंपॉर्टेंट है। ब्रटलैंड आयोग को विश्व पर्यावरण और विकास आयोग डब्ल्यू सी ई डी के नाम से भी जाना जाता है, ठीक है, इस पॉइंट को भी याद रखेंगे। यह 1984 से 1987 तक संचालित रहा। इस आयोग की अध्यक्षता नॉर्वे की पूर्व प्रधानमंत्री ग्रो हार्लेम ब्रटलैंड। इस पॉइंट को याद रखिएगा दोस्तों कि जो ब्रटलैंड आयोग था, ब्रटलैंड रिपोर्ट था, इसको किसने पारित किया था, तो नॉर्वे की पूर्व प्रधानमंत्री थी ग्रो हार्लेम ब्रट ब्रंटलैंड, ठीक है, इन्हीं के नाम पर ब्रटलैंड रिपोर्ट भी पड़ा है, इस पॉइंट को याद रखेंगे। प्रश्न नंबर 3 इसमें पूछा है दोस्तों, धारणीय विकास के घटक हैं धारणीय कृषि विकास, जनसंख्या वृद्धि, औद्योगिक विकास या परिवहन विकास। तो धारणीय विकास के जो घटक होते हैं वह धारणीय कृषि विकास होते हैं, ठीक है।
प्रश्न नंबर तीन का ऑप्शन नंबर ए सही है। नोट्स को ध्यान से पढ़ेंगे दोस्तों क्योंकि ये बहुत इंपॉर्टेंट है। धारणीय विकास के तीन घटक हैं, आर्थिक, सामाजिक और पर्यावरणीय। ये आपके एग्जाम में पूछ सकता है दोस्तों कि धारणीय विकास के कितने घटक होते हैं, तो तीन घटक होते हैं। और अगर पूछेगा कि धारणीय विकास के तीन घटक कौन-कौन से हैं, तो आर्थिक, सामाजिक, पर्यावरणीय। चार ऑप्शन दे देगा दोस्तों इसमें आपका आर्थिक, सामाजिक और उसमें दो ऑप्शन कोई और दे देगा, ठीक है। इस तरह से आपके एग्जाम में क्वेश्चन पूछ सकता है, ठीक है। तो इस पॉइंट को याद रखेंगे, बहुत ही इंपॉर्टेंट है। प्रश्न नंबर चार है दोस्तों, सहस्राब्दी विकास लक्ष्यों में कितने विकास बिंदुओं को शामिल किया गया है? तो आठ बिंदुओं को शामिल किया गया है। दोस्तों जो आठ बिंदु हैं उनको मैंने यहाँ पर नोट्स में लिख दिया है, उसको भी ध्यान से देख लेंगे, ठीक है। ये आपके सब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चन लिखने में भी हेल्प कर सकते हैं और आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से भी बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। इन नोट्स को देख लीजिए, जो सहस्राब्दी विकास लक्ष्य हैं, ठीक है, एमडीजी में आठ लक्ष्य हैं। कौन-कौन से हैं? अत्यधिक गरीबी और भूख को मिटाना, सार्वभौमिक प्राथमिक शिक्षा हासिल करना, लैंगिक समता को बढ़ावा देना और महिलाओं को सशक्त बनाना, ठीक है, बाल मृत्यु दर कम करना। आगे पढ़ेंगे दोस्तों, इसमें प्रश्न, इसमें पांचवा पॉइंट था मृत स्वास्थ्य में सुधार करना, H I V AIDS, malaria और अन्य बीमारियों का मुकाबला करना, पर्यावरणीय स्थिरता सुनिश्चित करना, वैश्विक विकास के लिए संबंध स्थापित करना, ठीक है। बहुत ही इंपॉर्टेंट यह प्रश्न था, ठीक है दोस्तों। अगला नोट्स है दोस्तों, ध्यान से पढ़िएगा। इन आठ लक्ष्यों के लिए साठ संकेतक और इक्कीस लक्ष्य हैं, मोस्ट इंपॉर्टेंट है ये, ठीक है। इस पॉइंट को याद रखेंगे। हर लक्ष्य के लिए मायने योग्य स्वास्थ्य संकेतक और आर्थिक संकेतकों की एक श्रृंखला है। सहस्राब्दी विकास लक्ष्यों को सितंबर सन 2000 में हस्तांतरित सहस्राब्दी घोषणा में निर्धारित कई प्रतिबद्धताओं से विकास विकसित किया गया था, ठीक है। एक सौ नवासी देशों ने इस घोषणा पत्र पर हस्ताक्षर किए थे। आपसे एग्जाम में पूछ सकता है दोस्तों कि जो सहस्राब्दी विकास था उस पर कितने देशों ने हस्ताक्षर किए थे, तो 189, ठीक है, एक सौ नवासी देशों ने इस पर हस्ताक्षर किए थे। सभी पॉइंट को ध्यान से पढ़ लीजिएगा दोस्तों, बहुत ही इंपॉर्टेंट है। प्रश्न नंबर पाँच है इसमें, लुईस ने पूंजी निर्माण का निर्धारण तत्व माना है, बैंक शाखा को, पूंजी बचत को, एवं बी दोनों या उपभोग को। तो दोस्तों जो बैंक शाखा है और पूंजी बचत है, इन दोनों को लुईस ने पूंजी निर्माण का निर्धारक तत्व माना है। इस पॉइंट को याद रखेंगे, यानी ये और, और बी दोनों है।
नोट्स को ध्यान से पढ़ लेंगे दोस्तों। पूंजी निर्माण को प्रभावित करने वाले कुछ कारक हैं। आपसे एग्जाम में पूछ सकता है दोस्तों कि पूंजी निर्माण, पूंजी निर्माण को प्रभावित करने वाले कारक कौन से हैं? तो उच्च आय है, कम कराधान है, बचत करने की इच्छा, ठीक है, ये तीनों क्या हैं? पूंजी निर्माण को प्रभावित करने वाले कारक। इस पॉइंट को याद रखेंगे, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्लास है दोस्तों, इसे शेयर जरूर कर दीजिएगा अपने दोस्तों के साथ, कम से कम पाँच लोगों को शेयर करिएगा व्हाट्सएप पर, ठीक है। लुईस के अनुसार अर्धविकसित देशों में द्वैत अर्थव्यवस्था होती है, जिसका तात्पर्य है, जिसका तात्पर्य है दोस्तों पूंजीवादी तथा जीवन निर्वाह क्षेत्र, ठीक है, ऑप्शन नंबर ए है। लुईस के अनुसार अर्धविकसित देशों में द्वैत अर्थव्यवस्था होती है, पूंजीवादी तथा जीवन निर्वाह क्षेत्र। नोट्स को ध्यान से पढ़ेंगे दोस्तों। लुईस के अनुसार अर्धविकसित देशों में द्वैत अर्थव्यवस्था होती है, जिसका मतलब होता है, ठीक है, जो ऊपर पढ़े हैं दोस्तों, अर्धविकसित देशों में द्वैत अर्थव्यवस्था का मतलब क्या होता है? ग्रामीण क्षेत्रों में हमेशा अधिशेष श्रम होता है। इस इस निर्वाह क्षेत्र में अधिशेष श्रम है जिसकी सीमांत उत्पादकता शून्य है। दूसरी ओर आधुनिक औद्योगिक क्षेत्रों में श्रम की उत्पादकता अधिक है। आगे जो नोट्स है बहुत इंपॉर्टेंट है, ध्यान दीजिएगा। लुईस ने उन्नीस सौ चौवन में दोहरी अर्थव्यवस्थाओं की अवधारणा दी थी, ठीक है, आपसे एग्जाम में पूछ सकता है लुईस ने दोहरी अर्थव्यवस्था की अवधारणा कब दी थी? तो उन्नीस सौ चौवन में दी थी, इस पॉइंट को याद रखिएगा। उन्होंने विकास अर्थशास्त्र में भी योगदान दिया था, ठीक है। उन्होंने सिद्धांत दिया था कि आर्थिक विकास के लिए एक पूंजीवादी क्षेत्र की आवश्यकता होती है। प्रश्न नंबर सात है दोस्तों, मोस्ट इंपोर्टेंट है, ध्यान दीजिएगा। आर्थर लुईस द्वारा प्रतिपादित विकास मॉडल में असीमित श्रम पूर्ति की आशय है। अर्थव्यवस्था में मजदूरी कितना भी कम न हो, श्रम पूर्ति अनंत होती है। नहीं, बिल्कुल नहीं है दोस्तों। श्रम पूर्ति हमेशा श्रम मांग से अधिक होती है, अभी बिल्कुल नहीं है। जीवन निर्वाह स्तर पर मजदूरी देने पर भी श्रम पूर्ति उनकी मांग से अधिक होती है। जी बिल्कुल सही है, ठीक है। आर्थर लुईस द्वारा प्रतिपादित विकास मॉडल में जो असीमित श्रम पूर्ति का जो आशय है वह जीवन निर्वाह स्तर पर मजदूरी देने पर भी श्रम पूर्ति उनकी मांग से अधिक होती है। इस पॉइंट को याद रखेंगे, बहुत ही इंपॉर्टेंट है यह क्लास, ठीक है दोस्तों। सभी प्रश्न मोस्ट इंपॉर्टेंट है, ध्यान दीजिएगा। असीमित श्रम पूर्ति का सिद्धांत प्रस्तुत करने वाले अर्थशास्त्री, वेरी वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट है, यह आएगा जरूर लिख लीजिए इसे। असीमित श्रम पूर्ति का सिद्धांत प्रस्तुत करने वाले अर्थशास्त्री कौन है? तो आर्थर लुईस हैं, ठीक है, ऑप्शन नंबर ए है।
नोट्स को ध्यान से पढ़ेंगे दोस्तों। अर्थशास्त्री सर आर्थर लुईस ने श्रम की असीमित आपूर्ति के साथ आर्थिक विकास का मॉडल पेश किया था। लुईस ने उन्नीस सौ चौवन में अपना सबसे प्रभावशाली विकास अर्थशास्त्र लेख प्रकाशित किया था। इस पॉइंट को याद रखेंगे। इस लेख में उन्होंने दोहरे मॉडल या लुईस मॉडल पेश किया था, ठीक है। बहुत ही इंपॉर्टेंट ये नोट्स है, इस पॉइंट को याद रखेंगे, स्क्रीनशॉट लेकर रख लीजिए, पढ़ते रहिएगा, ठीक है। लुईस के मॉडल में ये बताई गई हैं, आपके एग्जाम में पूछ सकता है दोस्तों लुईस के मॉडल में क्या चीज़ बताई गई हैं, तो आधुनिक औद्योगिक क्षेत्र में पूंजी संचय की परिकल्पना, निर्वाह कृषि क्षेत्र में श्रम आकर्षित करना और अपेक्षाकृत गरीब देश आर्थिक रूप से कैसे विकसित हो सकते हैं, ठीक है, यह सभी लुईस के मॉडल में बताए गए हैं, ठीक है। प्रश्न नंबर नौ है दोस्तों, लेविस के अनुसार पूंजी वृद्धि होने से श्रम का जीवन निर्वाह क्षेत्र से पूंजीगत क्षेत्र में स्थानांतरित होता है और इससे प्रति व्यक्ति उत्पाद में वृद्धि होती है, कमी होती है, कोई परिवर्तन नहीं होता है या इसमें कोई नहीं है। तो दोस्तों जो लेविस के अनुसार पूंजी वृद्धि होने से श्रम जीवन निर्वाह क्षेत्र से पूंजीगत क्षेत्र में स्थानांतरित होता है, इसके प्रति उत्पाद में जो है वह हमेशा वृद्धि होता है। इस पॉइंट को याद रखेंगे। प्रश्न नंबर दस है, इसमें निम्नलिखित में से कौन लुईस मॉडल की मान्यता नहीं है? अर्थव्यवस्था में असीमित श्रम की पूर्ति विद्यमान है, क्या यह नहीं? बिल्कुल नहीं है। अर्थव्यवस्था में उपलब्ध श्रम सामान्यतः अकुशल प्रकार का होता है, क्या सही है? नहीं, बिल्कुल नहीं है। जीवन निर्वाह क्षेत्र में पूंजीवादी क्षेत्र की अपेक्षा प्रति व्यक्ति उपज अधिक होती है, यह सही है, ठीक है। निम्नलिखित में से जो लुईस का जो मान्यता नहीं है वह कौन सा नहीं है? तो यह है जीवन निर्वाह क्षेत्र में पूंजीवादी क्षेत्र की अपेक्षा प्रति व्यक्ति उपज अधिक होती है, यह इनकी मान्यता नहीं है। बाकी ये मान्यता है इनका, याद रखिएगा। अर्थव्यवस्था में असीमित श्रम पूर्ति विद्यमान है, ठीक है। अभी मैंने ऊपर आपको पढ़ाया था ना लुईस मॉडल, ठीक है, उसको उस पॉइंट को ध्यान से पढ़ लीजिएगा। देखिए यहाँ पर पूछा है अर्थव्यवस्था में उपलब्ध श्रम मान्यता अकुशल प्रकार का होता है, ठीक है। अर्थव्यवस्था द्विक्षेत्रीय है, पूंजीवादी क्षेत्र तथा जीवन निर्वाह क्षेत्र है, ठीक है, यह इनकी मान्यता है। और क्या मान्यता नहीं है, देखिए निगेटिव क्वेश्चन पूछा है, ध्यान से पढ़ेंगे दोस्तों तो आपको बहुत सारी जो क्वेश्चंस है वो आपके गलत नहीं होंगे, ठीक है। इसमें प्रश्न नंबर ग्यारह है, अल्प विकसित देशों में विकास की प्रक्रिया में भारी मात्रा में श्रम शक्ति का हस्तांतरण कृषि क्षेत्र में गैर कृषि क्षेत्र में होता है, ठीक है। यह विचार किसने व्यक्त किया था? प्रोफेसर लुईस ने, लिविंगस्टन ने, एसी पीगू ने या फिर नेसल्स ने? तो दोस्तों इसको दिया था प्रोफेसर लुईस ने, ठीक है, ऑप्शन नंबर ए है, ध्यान से पढ़ लीजिएगा दोस्तों।
प्रश्न नंबर बारह है इसमें, रोजेंस्टीन रोदान के अनुसार बचत एवं निवेश वृद्धि के लिए क्या आवश्यक है? उपभोग वृद्धि आवश्यक है, लाभ वृद्धि आवश्यक है, आय का ऊंचा होना आवश्यक है या मांग वृद्धि आवश्यक है? दोस्तों रोजेंस्टीन और रोदान के अनुसार मांग वृद्धि, ठीक है, मांग वृद्धि बचत एवं निवेश वृद्धि के लिए आवश्यक है, इस पॉइंट को याद रखेंगे। प्रश्न नंबर तेरह इसमें पूछा है दोस्तों, रोजेस्टीन के अनुसार निवेश में बड़े धक्के के आधार पर ही अर्थव्यवस्था को स्थिर शक्तियों के चंगुल से मुक्त किया जा सकता है, क्या सही है? जी बिल्कुल सही है, ठीक है, ऑप्शन नंबर ए इस पॉइंट को याद रखेंगे। रोजेस्टीन के अनुसार निवेश में बड़े धक्के के आधार पर ही अर्थव्यवस्था को स्थिर शक्तियों के चंगुल से मुक्त किया जा सकता है। प्रश्न नंबर चौदह इसमें, प्रबल प्रयास सिद्धांत का प्रतिपादन किसने किया? जो प्रबल प्रयास सिद्धांत है दोस्तों, इसका प्रतिपादन किसने किया है? रोजेस्टीन रोदान ने किया है, ठीक है, ऑप्शन नंबर ए है। आगे बढ़ते हैं, प्रश्न नंबर पंद्रह है इसमें दोस्तों, ध्यान दीजिएगा, रोजेस्टीन रोदान ने बिग पुश सिद्धांत में अर्थव्यवस्था को स्थैतिक विकास से बाहर निकालने के लिए क्या किया? वेरी वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट है। एक बड़े धक्के के प्रयास पर बल दिया है, क्या यह सही है दोस्तों? तो बिल्कुल सही है, ठीक है, ऑप्शन नंबर ए है इसमें। आगे बढ़ते हैं, प्रश्न नंबर सोलह है इसमें, बिग पुश सिद्धांत के अनुसार छोटे-छोटे विकास के कार्यक्रम एक बड़े विकास का रूप नहीं ले सकते, यह कथन सही है या गलत है? तो यह कथन बिल्कुल सही है, ठीक है। बिग पुश सिद्धांत के अनुसार छोटे-छोटे विकास के कार्यक्रम एक बड़े विकास का रूप नहीं ले सकते हैं, ठीक है, इस पॉइंट को याद रखेंगे। प्रश्न नंबर सत्रह है दोस्तों, बिग पुश सिद्धांत के अनुसार निजी विनियोग को संभव बनाने के लिए क्या करना चाहिए? तो पूरक विनियोग करना चाहिए। सत्रह का ऑप्शन नंबर ए है दोस्तों इसमें। आगे बढ़ते हैं, प्रश्न नंबर अट्ठारह इसमें पूछा है, बिग पुश सिद्धांत का प्रमुख आधार क्या है? बिग पुश सिद्धांत का प्रमुख आधार क्या है? बाहरी बचत को प्राप्त करने की संभावना या आंतरिक बचत को प्राप्त करने की संभावना, अधिक उपयोग या कोई नहीं। तो दोस्तों बिग पुश सिद्धांत का जो प्रमुख आधार होता है वह बाहरी बचत को प्राप्त करने की संभावना होती है, ऑप्शन नंबर ए है। प्रश्न नंबर उन्नीस है, बिग पुश सिद्धांत के अनुसार अल्प विकसित देश अल्पकालीन स्थिरता में जकड़े रहते हैं या बाहरी तथा आंतरिक बचतों को प्राप्त करने की संभावना रखते हैं या दीर्घकालीन स्थिरता में जकड़े रहते हैं। तो ऑप्शन नंबर सी है, ठीक है। बिग पुश सिद्धांत के अनुसार जो अल्प विकसित देश हैं वह दीर्घकालीन स्थिरता में जकड़े रहते हैं।
प्रश्न नंबर बीस है, बिग पुश सिद्धांत किस पर जोर नहीं देता है? तो जो बिग पुश सिद्धांत है दोस्तों, प्रारंभिक उद्योग में विनियोग पर जोर नहीं देता या फिर निजी क्षेत्र में विनियोग पर जोर नहीं देता है या कृषि क्षेत्र में विनियोग पर जोर नहीं देता है या उपरोक्त सभी। दोस्तों बीस का ऑप्शन नंबर डी है, उपरोक्त सभी पर जोर नहीं देता है बिग पुश सिद्धांत। ठीक है, इस पॉइंट को याद रखेंगे। प्रश्न नंबर इक्कीस है, इसमें अल्प विकसित देशों के संबंध में बिग पुश सिद्धांत की मान्यता है कि पूंजी उत्पाद अनुपात अधिक है, पूंजी उत्पाद अनुपात स्थिर है या पूंजी उत्पाद अनुपात कम है या इनमें से कोई नहीं। तो दोस्तों जो अल्प विकसित देशों के संबंध में बिग पुश सिद्धांत है वह पूंजी उत्पाद अनुपात अधिक है, इस पॉइंट को याद रखेंगे। इक्कीस का ऑप्शन नंबर ए है। अगला प्रश्न है, प्रश्न नंबर बाईस है, इसमें बिग पुश सिद्धांत की ऐतिहासिक प्रामाणिकता सिद्धांत की पुष्टि पुष्टि होती है, पुष्टि की जा सकती है, पुष्टि नहीं होती है या इनमें से कोई नहीं है। तो बिग पुश सिद्धांत की ऐतिहासिक प्रामाणिकता का सिद्धांत दोस्तों क्या होता है, पुष्टि नहीं की जा सकती है। ठीक है, प्रश्न नंबर तेईस है, इसमें प्रबल प्रयास सिद्धांत निम्न में से किस धारणा पर आधारित है? जो प्रबल प्रयास सिद्धांत है किस धारणा पर आधारित है? आंतरिक बचते पर, जनसंख्या पर, बाह्य बचते पर या पूंजी निर्माण पर। तो प्रबल प्रयास सिद्धांत जो है वो बाह्य बचतों पर आधारित होता है। प्रश्न नंबर चौबीस है, इसमें किस अर्थशास्त्री का संबंध प्रबल प्रयास यानी बड़े धक्के की विचारधारा से नहीं है? हार्वेली बिस्टीन है, रोजेस्टीन रोदान है, नेसल्स है या लुइस है? तो दोस्तों चौबीस का ऑप्शन नंबर डी है, लुइस है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं, इसमें नोट्स को ध्यान से पढ़ लीजिएगा दोस्तों, बहुत ही इंपॉर्टेंट नोट्स है ये। इस पॉइंट को याद रखेंगे, एडम स्मिथ को प्रबल प्रयास यानी बड़े धक्के सिद्धांत से जोड़ा जाता है। ठीक है, एडम स्मिथ को आधुनिक अर्थशास्त्र का जनक माना जाता है। आपके एग्जाम में पूछ सकता है, ठीक है, कि जो आधुनिक अर्थशास्त्र है, आधुनिक अर्थशास्त्र के जनक कौन है, तो एडम स्मिथ है। इस पॉइंट को याद रखेंगे। ध्यान दीजिएगा दोस्तों, एडम स्मिथ के कुछ योगदान हैं, उस योगदान को ध्यान से देख लीजिए। श्रम विभाजन है, सकल घरेलू उत्पाद जीडीपी है, अदृश्य हाथ का सिद्धांत यह किसने दिया था? एडम स्मिथ ने दिया था। इस पॉइंट को याद रखेंगे। इसको भी याद रखिए, एडम स्मिथ स्कॉटलैंड के रहने वाले थे और ग्लासगो विश्वविद्यालय में प्रोफेसर थे। ठीक है, ग्लासगो विश्वविद्यालय में प्रोफेसर भी थे एडम स्मिथ, स्कॉटलैंड के रहने वाले थे। प्रश्न नंबर पच्चीस है दोस्तों, रोजनस्टीन रोदान ने निम्नलिखित में से किस अविभाज्यता का उल्लेख किया है? उत्पादक फलन की अविभाज्यता या मांग की अविभाज्यता या फिर बचतों की पूर्ति की अविभाज्यता या उपरोक्त सभी। तो दोस्तों उपरोक्त सभी। ठीक है, आ, क्या है इसमें, रोजेनस्टीन रोदान ने अविभाज्यता का उल्लेख किया है। उत्पादन फलन की अविभाज्यता, मांग की अविभाज्यता और बचत पूर्ति की अविभाज्यता, इस पॉइंट को याद रखेंगे। ठीक है दोस्तों, उम्मीद है आपको क्लास अच्छा लगा है, जानकारी अच्छी लगी होगी, तो शेयर जरूर करिएगा व्हाट्सएप पर कम से कम पाँच दो तो दोस्तों के साथ अपने इस क्लास को। ठीक है दोस्तों, सब्सक्राइब जरूर करिएगा छठे सेमेस्टर के लिए। मिलते हैं अगले क्लास में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।